हाय गाइस, मैं हूँ उमा रावत और आज हम शेयर करने वाले हैं अरारोट के पापड़। जी हाँ, सही सुना आपने, अरारोट के पापड़ भी बनते हैं और ये आप व्रत में भी खा सकते हैं क्योंकि ये एक पौधे की जड़ से तैयार किया जाता है और ये एक प्रकार का स्टार्च है और ये ग्लूटेन फ्री है। गाइस, जैसे ग्लूटेन से प्रॉब्लम है तो इससे बनी हुई चीज़ें आप आसानी से डाइजेस्ट कर सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं पापड़। आप इन्हें ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। आप ये पापड़ साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। हमारे काफ़ी सारे व्यूवर्स के कमेंट्स आते हैं कि जब भी हम पापड़ बनाकर स्टोर करते हैं लंबे समय के लिए, उसमें से तेल की स्मेल आने लगती है। तो आज हम आपकी ये शिकायत भी दूर कर देंगे। आज हम पापड़ बनाएंगे पानी से। जी हाँ, हम ये पापड़ बिना किसी तेल का इस्तेमाल किए हुए बनाकर तैयार करेंगे। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है तो देखते रहिए बिना एक भी स्टेप मिस किए हुए, क्योंकि हमने वीडियो के अंत तक काफ़ी सारे टिप्स शेयर किए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाइस, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अरारोट के पापड़। एक बड़े मिक्सिंग बोल में हम एक तिहाई कप अरारोट ले लेंगे। आप घर में मौजूद किसी भी कप से मेजरमेंट्स कर सकते हैं। अब इसे हम छान कर इस्तेमाल करेंगे। जब भी अरारोट इस्तेमाल करें तो इसे छान लीजिए, हो सकता है इसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ हो। अरारोट हमारा छन चुका है। अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कीजिए या फिर आधा छोटा चम्मच के करीब। अब हम इसमें पानी ऐड करते हुए एक पतला सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अरारोट और पानी का प्रपोर्शन जान ले। एक कप अरारोट था तो तीन कप हमें पानी इसमें ऐड करना है सेम कप से, मतलब अरारोट का तीन गुना पानी हमें ऐड करते हुए एक पतला सा घोल बनाकर तैयार करना है। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसमें लम्स पड़ जाते हैं, नीचे की ओर चिपक जाता है ये पानी ऐड करने से, तो इसे बराबर हिला लेंगे अच्छे से। और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, काफ़ी ज़्यादा पतला है। इसी तरीके का हमें घोल चाहिए, एक कप में तीन गुना पानी। अब हम इसमें कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने ताज़ी फ्रेश हरी धनिया ले ली है। आप इसकी जगह पर करी पत्ते, पुदीना या फिर कोई भी ऑरिगेनो वगैरह जो भी आप हर्ब ऐड करना चाहते हैं ऐड कर लीजिए। अब हम इसको चूँकि थोड़ा स्पाइसी बना रहे हैं तो इसमें हम हरी मिर्च ऐड करेंगे। इतने में हम एक हरी मिर्च ऐड करेंगे बारीक चॉप करके। बहुत ही बारीक चॉप कीजिए धनिया और हरी मिर्च, अदरवाइज़ पापड़ फट सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को हम ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको लहसुन नहीं पसंद है या फिर स्पाइसी नहीं पसंद है तो आप अवॉइड कीजिए, स्किप कीजिए इस स्टेप को। और अगर आप ये पापड़ व्रत के लिए तैयार कर रहे हैं तो इसमें लहसुन स्किप कीजिए और व्रत वाला नमक ऐड कीजिए। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, आप अरारोट के पापड़ व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। अब हम यहाँ पर स्टीम करेंगे इन पापड़ों को। तो स्टीम करने के लिए हमने एक गहरी कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर हम रखेंगे एक वायर रैक या फिर कोई कटोरी या बोल रख दीजिए। इसके अंदर ऐड कर लेंगे दो ग्लास पानी। पानी बार बार आप चेक करते रहिएगा। गैस ऑन करेंगे और इसे ढककर स्टीम बनने देंगे इसमें। और जैसे ही स्टीम तैयार होगी हम इसमें पापड़ प्लेस करेंगे। आप ये प्रोसेस इडली के कुकर में या फिर इडली के मोल्ड में भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर ये पापड़ बनाएंगे। ये टिफ़िन के ढक्कन में आप कोई कटोरी, प्लेट कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अभी आप देख सकते हैं इसके ऊपर पानी अलग हो गया है और अरारोट नीचे बैठ गया है। तो जब भी आप इसे मोल्ड में ऐड करें, इसे चला लीजिए ताकि सारा घोल एक सार हो सके। अब हम इसके अंदर ये बैटर ऐड करेंगे। अब आप देख सकते हैं हमने टिफ़िन के ढक्कन में ना ही कोई तेल लगाया है, ना ही कोई बटर या घी। इसको हम ऐसे ही बनाने वाले हैं और इसे हम डीमोल्ड करके भी दिखाएंगे। बिना तेल या घी के ये पापड़ इजीली डीमोल्ड हो जाएंगे। और गाइस, बिना तेल के पापड़ आप डीमोल्ड भी कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है, आगे बने रहिए वीडियो में, देखते रहिए। इधर हमारी स्टीम भी तैयार हो चुकी है, स्टीमर तैयार है। अब हम इसमें सारे मोल्ड प्लेस कर देंगे और पापड़ कुक होने का समय है एक से डेढ़ मिनट का। और गैस की आंच को एकदम तेज़ रखेंगे हाई फ्लेम पे और एक से डेढ़ मिनट का इंतज़ार करेंगे। डेढ़ मिनट हमारे बीत चुके हैं। हम अंदर चेक करेंगे। आप जब इसे छूकर देखेंगे तो ये थोड़े से चिपचिपे होंगे, बट आपको समझ जाना है कि एक से डेढ़ मिनट ही लगेगा, इससे ज़्यादा का समय नहीं लगता है। इन्हें हम बाहर निकाल कर पानी के बोल में डालेंगे। जी हाँ, पानी का बोल तैयार रखिए, एक ठंडे पानी का बोल। इसके अंदर हम पापड़ को ठंडा करेंगे 10 से 20 सेकेंड के लिए। उसके बाद हम इसमें से पापड़ को डिमोल्ड करेंगे। बहुत ही ईजी और इंटरेस्टिंग तरीका है। कोई चम्मच ले लीजिए, इसकी पतली सी धार हो पीछे की, और इसे आप पानी के अंदर डिप कीजिए या फिर पानी के बोल के अंदर ही पापड़ की एजेस को रिलीज़ कीजिए और इसे डिमोल्ड कीजिए। गाइज, ये बहुत ही इजी रेसिपी है और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर दीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। गाइज, ये पापड़ पानी से बहुत ज़्यादा फ्रेंडली हैं। ये देखिए, हमारे हाथों में बिल्कुल नहीं चिपक रहे। अगर आपके हाथों में ये पापड़ चिपक रहे हैं या फिर मोल्ड में चिपक रहे हैं तो आप इसे पानी में वापस डिप कीजिए, अपने हाथों को डिप कीजिए और पापड़ को ईजिली अपने हाथों से निकाल सकते हैं थोड़े से पानी के साथ। और अगर आपको लगता है पापड़ अभी पके नहीं हैं तो मोल्ड को वापस से स्टीमर में डाल दीजिए 10 सेकंड के लिए, 20 सेकंड के लिए, और इसे फिर से डिमोल्ड कीजिए। गाइस, इस तरीके के हमने और भी पापड़ की रेसिपीज़ अपलोड की हैं अपने चैनल पे। अगर आप हमसे बोलेंगे तो हम आपको उनके लिंक भी देंगे, या फिर आप अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, सूजी और चावल के पापड़ आपको मिल जाएंगे। जब हम दोबारा पापड़ बनाएंगे, इस तरीके से मोल्ड को वॉश नहीं करना पड़ता और इसे हम कढ़ाई में डायरेक्ट रखकर ही बैटर इसमें भर सकते हैं। ऐसे ही हम सारे पापड़ बनाकर रेडी कर लेंगे और इन्हें हम सुखा लेंगे। एक और इम्पॉर्टेंट बात, जब भी पापड़ आप सुखा रहे हो इन्हें दो-दो घंटे पर आप पलटते रहिए। ज़रा सा छूने लायक हो आप इन्हें पलट दीजिए, वरना ये चिपक जाते हैं तो निकालने में इन्हें दिक्कत आती है। तो लीजिए, हमारे पापड़ सूख कर रेडी है 12 से 15 घंटों में ही। बहुत ही अच्छे पापड़ सूख कर तैयार हुए हैं, एकदम ट्रांसपेरेंट बने हैं, बहुत ही पतले बने हैं। और हाँ, जब भी आप ये पापड़ बनाएं थोड़ी सी मोटी थिक लेयर बनाएं, उसके बाद ये सूख कर ऐसे पतले हो जाते हैं। अगर आप पतले पापड़ बहुत ज़्यादा पतली लेयर रखेंगे स्टीम के दौरान तो वो पापड़ फिर फट जाते हैं निकालते वक्त या फिर डिमोल्ड करते वक्त। तो गाइस, थोड़ी सी मोटी थिक लेयर रखें। ज़ीरो ऑयल में बने हुए ये पापड़ आप साल भर रखकर स्टोर कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं।
जितना आसान है ये रेसिपी उतने ही मज़ेदार ये पापड़ बनकर तैयार होते हैं। आप जितनी भी हर्ब्स इसमें ऐड करते हैं सारा कुछ फ्रेश रहता है। आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम ग्रीन है, बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। चलिए अब हम इन्हें फ्राई करके भी दिखा देते हैं आपको इसका रिज़ल्ट। ये देखिए रिज़ल्ट आपके सामने है। ये पापड़ कितने ज़्यादा बड़े हो गए हैं अपने साइज़ के और इनका कलर बिल्कुल वाइट, दूध जैसा सफ़ेद, और इन पे जो हमने हर्ब्स ऐड की है ग्रीन, वो एज इट इज़ है, जलती भी नहीं है। तो रिज़ल्ट आपके सामने है। ये आप खुद डिसाइड करेंगे कि ये रेसिपी आपको फॉलो करनी है या नहीं, आपको ट्राई करनी है या नहीं। और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं तो इसकी पिक्चर्स हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए हमारे इंस्टाग्राम आईडी या फिर फेसबुक पेज पे। पापड़ के हर्ब्स को आपको हम क्लोजली दिखाते हैं कि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। ये पापड़ आप ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं या फिर माइक्रोवेव में रोस्ट भी कर सकते हैं। ज़ीरो ऑयल में आप ये पापड़ इंजॉय कर सकते हैं। तो गाइस ट्राई कीजिए रेसिपी और इन्जॉय कीजिए। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and take care. Thank you for watching.